जायरात कशी कराईची, गाय कराईचे, दुर्देवे, या राज्यान चा माननी या उपा मुख्य मंत्रने एक एसोपी करा लगते, मी पहिलान दाच आईकते, ये चा आर्था एकच होतो, जी गोश्टा आमी सातत्याने सांगत होते, यी भहीनी लाड़क्या या लोक सबेचा रिजल्ट नंतर जालया, आणी मुख्य मंत्री लाड़की बहीन योजना, इक मैलान चा सबली करना साथी नहीं, स्वताचा पक्ष आणी स्वताचा स्वार्था साथी या ट्रिपल एंजिन सहे जे सरकारे, तेनी काडलेला है चात मैला, सबली करन, सशक काही नहीं, स्वार्था हाच या मदे आहे, एक दुर्दैवे, कि महाराश्याचा कष्ट करनार्या स्वाविमानी मैला, भापडया मैलानना विश्वास बसला, कि कदाची तेव सरकार जये, ते अपले सटी है, ते अपले सटी नहीं, स्वार्थी सरकारे, आणी स्वता लोकस अभेला, यह उड़ा अपय शाल्यावर त्यानना भईणी आठोल्या आणि त्या पन भईणी आठोल्या नंतर श्रेय वादावर जे दिस्ते तेच्या तुनाच यह सरकार एक्सपोस जे आणि यह फक्त एकच लक्ष विदान चाबा वरच डोले अवर थ्यून यह उड़की बहिनि मुख्यमंत्री लाड़की बहिन योजना काडलीली दुरदैवै माला विचाराल भऊ बहिनिचा नात्याचा अपमान आइए यह आत्ता कालची जी कृती जालेली आए कैबिनेट मादे ती आ कृती बदल मी बोलती योजने बदल नाही, मी कुरूती, जी कैबिनेट मदे कुरूती जाली, ती न शोबनारी है और त्या नात्याचा अपमान आही योजने चा एकुनस जेव फलक आहे ताजी दादा जापदादी ने प्रचार करता है ते वरना महायूती चे नित्यान वगड़ने तले वरना नाराजी व्यक्त करने ताली लिया है शंबूर अजी नितर मुख्य मंत्री यानी उपमुख्य मंत्री यांची बेड गयूने चर् यहां काय मनले होते कि आजीत पवारन वर आमी नाराज आओत वनुन ते सगले आसामला गेले आण महणूना आमी सरकार मदून भाहर पढ़लो करेक्ट तुम्चा चैनल बर तुमी दाखोले होते चामले आधी तेमाते आजीत पवारन नाराज होते परत मक सत्ते साटी परत एकतर आले आजीत पवारन मदल परतीच कंप्लेन तेमाले दुरदय वाये कि हा सगल्या मदे ते आजीत पवारन एक टार्गेट करता तस दर वली सकाई ना काई तरी करूना अडि त्यास बरोबर टार्गेट शेयोटी तेनी कुणा कराईचा तेन्चा अंतरगत प्रश्ण अमचा सरकार आइस, इंकम टैक्स, CBI, ED या भीती नी या लोकान नी पाडला यांचा सरकार स्वत्ताचा अंतरगत वजनानी आणी कॉन्फिलिक नीच काय ते महराष्ट्र बगते दुरदय वे हुना मी मन्टे के ना स्वत्ताचा राच्किय पोल्या भाजन्या साथी तेनी स्वत्ताचा स्वार्था साथी योजना काडलिया, जर खरत महिलान साथी योजना काडलिया अस्ती, तर तेचा श्रिया गेचा विशय यत्तोस कुट ताइप उनारी विदान सबाही थाकरे आनी पोवरांची शेवट्ची निवर्ण वसना रतलाचा बावन कोई मन्ते, तेला काय उत्तर देलाई, ये एक सशक्त लोकशाही आहे, लोकशाही पक्षाचे अध्यक्षा थरोत नाई, कुणाची पहली का शेवट्ची, ते माई जनता थरोते, मनुन मी तुमाला जेने में मन्ते, कि हे सरकार आणी भारतिया जनता पक्षाहाद सववी धानाचा विरोधात आहे, ये सववी धानाचा विरोधात लोकशाही मदे, इलेक्षान मदे यश अपयश, ये पक्षा थरोत नाही, ये माई बाब जनता आणी मतदा राजा थरोतो, आणी ये पावारांची आणी ठाकरेंची ही शेवट्ची निवड्णों याचा अर्थाचा हा होतो, कि कदाची बारतिया जनता पक्षाहाद परत इलेक्षेन गेनार नाही का माराश्चातन देश त्याला दडब शाही मनता तो लोक शाही नाही, ये आणी खीने गुदारन आहे, सवविदान बदलाईचा हैंचा मनात पाप दिस्ते, तेचा श्युआ कसा असा बोल ले असते की शेवट्चे, तुमी माला विचार करून सांगा, ये पुना एकदा भारतिया जनता पक्ष तुम्से बेर नहीं, देवेंडर तेडी खेर नहीं, अशा प्रकार से आदेश आपकाण प्रवगतान दिलाईचे सद्धा शाही आए, त्या वरूं भाजब में, तुम्चा वर्ती जातिया वादा सा अरुप लावले हैंचा आरुप लावले हैंचा मनता प्रूफ काया त प्रूफ काया, मी कुठे बोल ले हैंगा ना माला वीडियो दाखवा, मी कुठे है बोल ले ले आए, और माराश्या चाची माय बाप जनते ला, माय जी स्टाइल बोलाईची माय के, याच वक्तवय वरूं बावरूं कोय मनता जे पोटा दोता ते वोटा दालेला है, ये व प्रूफ काया, मी ते ट्वीट तुमचा चैनल वर पाइलेला है, मी पन ट्वेट डेटा तेचा गोड़ा करते कि है MOU आहे, का इन्वेस्मेंट्स है, करान thermalá दोन इन्वेस्मेंट्स कुठे गिंश तेत नाहीенा है, महराष्चा दोता नोक्र्या वाडलेल्यात नाहीен, महीं इन्वेस्मेंट्स झाली है幫 ला, ये कुटे काम चालू है, ये कड़ा था पाईजे, MOU、 मदोन एकानमी चालता था नहीен, दाइरेक्ट इन्वेस्मेंट पुठे जाली है कलना पाई जाए। इन्वेस्मेंट पुठे जाए। अगली सुचना है, लोक्षा है हमचा कड़ून दड़प शाई नाई है, देवेंदर जीर ना सब्सक्रा बोला था आधिकारे हम इस्वागत करते जन्जा प्रत्रेक्स जेखना है अगली सुचना है, अब कलेक्टिव लिडर्शिप पर जोर दिया जा रहा है, अभी खबर आई है कि चार प्रमुक नेताओं पर व्यवस्थापन की जिम्मिदारी सौपी कही है, जिसमें निवेंदर पड़नविस, गड़करी, डानवे और बावन कुड़े होंगे अब कयास लगाये जा रहे है क्योंकि गड़करी जी के एंट्री वापस से महराष्ट में हो रही है, जादा तर मतलब अगले एक महिने की पूरी जिम्मिदारी महराष्ट की उन पर सौपी जाएगी, तो इस बदलाव को किस तरह से दिखते है, ऐसा क्या हुआ कि पास सालों है, हार एक पार्टी को वाधिकार है, और हम लोग कर तंत्र और सविदान पे विश्वास करने वाली पार्टी, और हमारी गड़ बंदर है, तो ये भी कह रहे है कि खुद को कोई भगवान ना समझे, इस तरह के बयान RSS के प्रवक से बार-बार किये जा रहे है, क्या आपक कहीं व्यक्तिक इंदरित नेतरुत वजो है, वो आगे आते दिख रहा है BJP में और उसके वज़े से ये सब हो रहा है, लेकिन भागवाज जी किसके बारे में बोल रहे थे, वो मुझे समझ भी नहीं आतो, मैं कैसे बोल सकती है, मुख्यमंत्री माजी लड़की योजना, इ इनको विधा लोकसभा के रिसल्ट के बाद आई है, इनको बहने लोकसभा इलेक्शन के बाद याद आई है, और इस योजना में दुख की एकी बात है, इनको इनकी बहने समझ भी नहीं आई, उनको लगा बहनों को पंदरा सो रुपया दे जा है, तो बहन भाई का कि ये कैसे अड हो जाए, कैसे लोगों उतक पोचे, तो ये प्यार और विश्वास का रिष्टा है ही नहीं, ये एक व्यवार है, उनको लगता है, हर बहन वंदरा सो रुपया में राखी बान के, हम लोग उसको आगे ले जा सकते हैं, दुख की बात है कि बहन को प्यार चा कि युक्त होने की कही न कही इच्छा जता रहा है, और दोनों में जगडा नगर आ रहा है, उपाली जाकंतर और उपाली खुम्रे बाते लोगता है, एक दूसरे के खिलाफ और बयान बाजी करते नगर आ रहा है, मुझे पता नहीं, मैंने देखा भी नहीं, पड़ा भी न अंतरगत मामला है, देवेंद्र जी जाने और शिंदे साब जाने ना, उनको देखना चाहिए, उनकी काडर को देखना चाहिए, बीजेपी की काडर को सोचना चाहिए, जिनके 105 MLA है, वो जाने, हम क्यों उनके घर में जाके, जिसके 105 MLA है, जिनके 50 MLA है, जिनके 50 MLA है, मु प्रश्यार की विजरात की विधायक जो है विए महारास्थ्टा में हैं, कैसे देखते हैं? मैं देखता हुएएं, मैं देख रही हमकि उनको महारास्थ्चा था ओप इंके लीडर्शिप पर इविश्वास नहीं है यूँकि कल मैंने आपी के चैनल पे देखा है कि काफी बाहर राज्यों से बहुत सारे नेता महराष्ट्र में आ रहे हैं ऐसा आपी के चैनल में मैंने देखा है यह प ने आपको पूछना पड़ेगा कि यह कहती है तरह जो इसक्ना को माराजर्ज को आन रिटी पार आ कि उिसम्हते र security पार्फा है उतने ड द सीWA आ है यह प्रश्ण चेननों तो आपको भी जबी का पूर शाहता है ताइड आगर पता तो चले केस क्या है किस के वामले और हमें कौर्ट पे पूरा विश्वास है सत्यमेवजयते जब भीचय होता है सत्यकाई होता है यह प्रश्वास होता है तो आपको अपना जाएड प्रश्वास है लोगत तंत्रं पे खिलाफ जो बीजेपी है सवीदान के खिलाफ जो बीजेपी है इसलिए ऐसा वक्तव है ऐसे एक सशक्त लोकत तंत्रों में पहला या आखरी ये कौन टे करता है। माई बाप जो मतदार है, जो वोटर है, वो राजा है, कोई पार्टी राजा नहीं होती। और दुख की बात है कि भारतिय जंदा पार्टी ये सविधान पे विश्वास ही नहीं करती। इसका और एक उदारण है। आप देख रहे हैं, ऐसा कोई कभी किसी को कहेगा। ऐसा लग रहा है शायद कि भाराष्टर में इसके बाद इलेक्शन होगा ही नहीं। या भारत में इलेक्शन फिर से नहीं लेंगे। तो सविधान के खिलाफ ये है बोलना जो उन्होंने कहा है और शायद ये संकेत है कि इसके बाद जब तक भारतिय जंदा पार्टी जो है सरकार में वो इलेक्शन ना ले। वैसे तो उन्होंने बहुत सारे इलेक्शन यहां जो कॉर्परेशन के इलेक्शन नहीं लिए। जिला परिशत के इंचायल पंचायत के इलेक्शन नहीं ले। ऐसा भारतिय जंदा पार्टी को लगता होगा कि महराश्यों में आगे इलेक्शन ना ले। देश में इलेक्श को दिया है उसके खिलाफ इनका ये स्टेटमेंट है इसकी मैं निंदा करती हूँ